हाइवेज बनाने पर हमारी सरकार अल्मोस्ट दो लाग करोर रुपे खर्च करती है जबकि इस आर्टिकल को देखिए NFHS सर्वे के अनुसार सिरफ 8% इंडियन परिवारों के पास गाडियां है 50% लोग हमारे देश में अभी भी साइकलों का, बाइक्स का या स्कूटर्स का इस्तिमाल करते है तो सिरफ 8% लोग के फायदे के लिए यहाँ पर क्यूं पैसा खर्च किया जा रहा है इससे बहतर है इस पैसे को एजुकेशन में लगाये जाए वैसे भी इतने बड़े बड़े हाईवेज बनाना और ये कार बेस्ट इंफ्रस्ट्रक्चर बनाना हमारे शहरों में मैं इसके सक्त खिलाफ रहा हूँ अरे कहना क्या चाहते हो अमेरिका की सड़के इसलिए अच्छी नहीं है कि अमेरिका विक्सित है बलकि अमेरिका विक्सित ही हुआ इसलिए क्योंकि यहाँ पे सड़के अच्छी थी अगर किसी भी राज में एक्स्प्रेस वे का जाल बिछा हुआ है उस राज को आगे बढ़ने से कोई नहीं रोख सकता है और बिहार को जो कहा जाता है ने कि आगे बढ़ेगा आगे बढ़ेगा यहां पर लॉजिस्टिक कोस्ट 18% है मतलब एक सामान जो भी आप यूज करते ह उसमें 18% केवल उसके ट्रांस्पोर्टेशन का लगा है जबकि दुनिया का कोई भी देश जो विक्सित है उसका लॉजिस्टिक परसेंट 8% से जादे नहीं होता है तो हमारे बिहार में जो महंगाई है वो 10% तो फालतू है 25-25% तक का बिहार का ओन एन एवरेज 20% लॉजि लग जाता है मतलब समझ रहा है इसको एक किलो में 100 किलो मेटर जाने में न यहां पांच घंटे लगते हैं और इस पर स्पीड लिमीट होती है 120 मतलब 120 पर चलिए तो कोई दिक्कते नहीं आपको 120 से नीचवा चलिए तो पीछवाला गरी आएगा समझे आप सची एक घंटा सभी हम 50 मिनट में 100 कीलो मीट कभी कल पना कर सकते हैं बिहार में 50 मिनट में प्राइगे जिस दिन आप 2 में 100 किलो मीटर की डिस्टेंस एक घंटमे में चल सकते हैं तब कहिए कि भीहार आगे जाएगा बागी चीजे हो जाती है कि जो चाहता है नहीं हो जो जानाए का सब्सक्राइब सबिगी आ कंपनी आई कि नहीं सबसे पहले देखती है लॉजिस्टिक कोस्ट कितना है कि यह का 10% से ज्यादे उठके चल जाएगा यहां पर अजया कितना परसेंट है एवरेज है बीस एवरेज का मतलब होता है वह हाई वैलू नहीं है वह हाई और लोग है बीच के एवरेज आपका काम में फसल लाएगा गांधी से दिवें चल रहे सचुरत नहीं संग्राइगा अ हाईगा